वेलकम बैक इस्टूनेट्स यह वीडियो नमबर टू हिस्टी टॉप ट्वल हंडिट क्वेशन सिरीज की और हम सुरू करते हैं कुष्चन नमबर 51 से तो 51 नमबर यह आपकी स्कीन पर गायत 3 मंथ की स्वेट से लिया गया है चारो विकलप आपके सामने है और आपने आप में बता देते हैं यह लिया गया है रिग वेज से आंसर हो जाता है आपका का आपके लिए सवाल यह है कि अस्तो मासद गमने कहां से लिया गया है किस वेज से लिया गया है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर देना है चलिए अगरे सवाल पर चलते हैं सवाल नमर 52 सूची 1 में दिये हुए हैं और 1,2,3,4 करके सूची B में कुछ ऑप्सन दिये हुए हैं आपको मैच करना है मैच करते हैं यहां पर अप्शन खा वह सूटेबिल हो जाएगा क्योंकि बागा तीन होती ही साकत एक हो जाएगा और फिर दा का कहलाता है अथरवेट का उद्गाता स्वरी दाका ब्रहमा तो यह हो जाएगा ऑप्शन खा आपको परफेक्ट आगे चलते हैं क्वेशन नमबर 53 पर यह रहाओ सवाल आपकी स्कीन पर वेदो को अपरूश है क्यों कहा जाता है चारो आपके पास है और आपका अंसर यहां पर क्या आएगा का क्योंकि वेदो की रजना देउताओं द्वारा की गई है यह इसका राइट आंसर है अगला क्वेशन देखि और यह क्वेशन बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें एक साथ चार सवाल आपके तैयार होएं किसी भी एबी सारी बी सी डी क्लास के जो एकजाम है उनमें यह सवाल सीधा आएगा एकसर आएएस को आप छोड़ दो तो यह सीधा सवाल आने के 100% चांसे हैं जहां पर भी आए लेखते चार सवाल तैयार हो जाएंगे तो इसको ट्राइए करिए एक बार आंसर बताते हैं वापको इसका चले देकते हैं कौन सा कहां पर फिट बैटेगा दीके संग्ध जो न्याएट जो दर्सन था वो किसका था वह का पिल न्हुत का था तो इसका चार हो जाएगा आपको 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 सकते हैं यह चारव और हो जाता है चार और चार उते हैं आपको चार हो गाया पर्फेक्ट बन यदि किसी ने more than 50% सवाल सही आंसर कर दिये, इसका मतलब उसकी तैयारी अच्छी है, और यदि कोई 70 सूपर करता है, तो उसकी तैयारी इसका मतलब बहुत अच्छी होगी, तो चलिए इसका जो आंसर है, उसका है गा, 55 का गा उत्तरवधिक काल में हुआ था ये, बारे में सरवादिक मानीय मत कौन सा है, तो ये मद इसएा के बारे में इसका जाता है, तो मद इस्थिया में बैक्तिरिया, ये इनके बारे में सथसी जज़़ जाता है, सब्सक्राइब नम्र सवाल देखिए अपसर प्रफद्दंग चारो आश्रम के बारे में जानकारी कहां से मिलती है तो इसका उप्सन होगा का जलाप जावा लोप निशद का इसका अंसर होगा फिट्टी एड नम्र सवाल देए गोत रुब्स्ता पर चलन में काब आई चारो आपसन आपके सामने हैं और इसका आंसर होगा खा उत्तरवधिक काल में बहुत इंपर्टन सवाल है आप देख रहे हैं देखते ही लग रहा कि बहुत इंपर्टन सवाल है और बारवार आने व क्यालाते हैं तो इसका आंसर क्या होगा खा 59 का खा अगला सवाल देए शड़ दर्शन का बीजारोपन किस काल में होआ उपसन दिखा देते हैं आपको चारो आपके सामने आ चुके हैं और इसका आंसर भी होगा खा उत्तरवधिक काल में 61 नम्र सवाल देए जैन धर्वाइ सिक संसापक किसे माना जाता है चारो अप्सन आपके सामने है और इसका राइड अंसर होगा महावीर स्वामी गाफ 62 नमर सवाल फिर से सुची 1 और सुची 2 है जिसमें कुछ महावीर स्वामी के बारे में दिया हुआ है तो आपको इसको मैच करना है क्या इसका जर्मिस्थान कहां पर हुआ है मरत्यू कहां पर हुई है इनकी और थर्ड अप्सन दिया हुआ महावीर स्वामी को ग्यान की प्राप्ति कहां पर हुई है और फोर्ड दिया हुआ महावीर स्वामी को सरवादी के प्रवाओ कहां पर रहा है तो ये चारो अप्षन से आपको मैच करना है सुची टू से तो देखे क्या क्या अप्षन हो सकते हैं माविर स्वामी जो की जन्म तर्म के प्रवर्टक है बहुत ही आदर्णी है और इन पे सवाल अक्सर आता है तो माविर स्वामी का जो जन्म हुआ था आका हुजाता है दो लेकिन आका दो होते ही पहला अप्षन तो कैंसल हो जाएगा आब बाकी बचते हैं तीन में सो कोई सावी चाही हो सकता है अब बात आती है उनकी मृट्शव कहां पहुए थी चार सोडर सर्टी सोड पूम में तो वो हुई थी पावा में तो बाका हो जाएगा तीन लेकिन बाका तीन होते ही ये चौथा उप्शन भी कैंसिर हो जाएगा अब बचा आपका खा और गा इन दोनों उप्शन में ही आंसर आना है अब देखते हैं महाविर सौम को ग्यान की प्राप्ति कहां पे हुई थी गयान की प्राप्ति हुई थी जुम्बिक ग्राम के समीप तो साका हो जाएगा चार होती है हमारा गा ऑप्शन करेक्ट हो गया है गा हमारा राइट आंसर हो जाएगा ठीक है आगे चल देए 63 नमबर सवाल जें परमप्रा के अनुसार जेंदर में कुल कितने त्रतंकर हुए हैं तो यह हुए था। 24 और 24 उत्तंकर काँ है यह हैं महाविर सौमी स्वें चौबित में और अंतिम तीरतंकर ठीक है तो चौसर नमबर सवाल पर चलिए राजग्रह में रहाबीर स्वामी ने सरवादिक वास निवास किस रितू में किया चार उप्षन आपके पास हैं बहुत स्टेंडर्ड सवाल है आई इसके मतलब का सवाल है और इसका अंसर आएगा खा वर्षा रितू अगला सवाल देखिए 65 नमबर जैन धर्म के पहले तिरतंकर के रूप में किसे जाना जाता है तो यह हैं रिशब देव अब आपके लिए सवाल यह है कि जैन धर्म के तेश्वें तिरतंकर कौन थे आपको कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब देना होगा 66 नमबर सवाल देखिए सूची वन और सूची टू को मिलाना है तो फिर से आपके यहां पे 6 अपसम दिये हैं तो 6 के हिसाब से आपके 6 सवाल यहां तयार हो जाते हैं बहुत अच्छा सवाल है तो देखिए किस को किस से मैच करना होगा यहां पे देखिए महावीर के बारे में दिया हुआ है तो आप आपर में पराकरमी 6 नमर इनका बिल्कुल फिट बैठेगा तो आगा हो जाएगा 6 उसके बाद आता है वर्दुमान तो वर्दुमान राग ड्वेश से मुक्त उसके बाद सरमान सा साका हो जाएगा सुख दुख से रहित तो यह तिनों मिल गए आप्सन देख लेते हैं क्या क्या है पहले निशान लगा देते हैं आगा अच्छा है बागा पांच और साका तीन वो सरी चार तो यह तिस आप से देखिए कौन सा उप्षन बनता है यह आगा सिक्स सिर्फ एक में ही है तो यहाँ पर आसान है कुश्चन का अंसर करना यहाँ पर आपका गा अंसर बनेगा गा इस करेक्ट 67 नमर सवाल देखिए महावर सौमी यती कब कहला है यती कब कहला है जो उन्होंने घर तियाग दिया तो घर तियाग दिया आपस्टन बना आपका आपका सरी का 68 नमर सवाल देखिए सियादवाद के किस धर्म का मुलाधार था सियादवाद किस धर्म का मुलाधार था तो इसका अंसर क्या होगा खा जैन धर्म यह तो बहुत ही आसान सा सवाल है 69 नमबर देखें महावीर के निर्वान के बाद जैन संग का अगला द्यक्स कौन हुआ तो आप आंसर देश जुके होंगे I hope यहाँ पैंसर आएगा गा 69 का गा सुधर्मन 70 देखें आदी जैन गरंतों की भासा क्या थी तो यह है प्राकरत अगला देखें जैन धर्म के पांच वरतों में सरवादिक महत्पूर्ण वरत कौन सा है आप अरी ग्रह तो आप्शन बनेगा गा 71 का सुरी इसका आहिंसा सबसे एच्छा आप्शन है खा इसका अंसर आएगा जैन धर्म का सरवादिक परचार परचार की समुधाय में हुआ 72 नमबर सवाल है यह तो यह वियापारी वर्ग इसका मतलब गा इसका राइट आंसर है वियापारी वर्ग 72 नमबर देखिए जैन धर्म सवतांबर यह वियापारी वर्ग सम्परदायों में कब विभाजित हुआ तो इसका राइट आंसर है का चंद्रुप्त मौर्य के समय में अब देखिए 74 नमबर सवाल क्या करता है माविर स्वामी का अपने दामाद जामारी से किस इद्धानत पर मतबेद हुआ 74 नमबर सवाल किसका अंसर आएगा गा किर्या मान करत 75 नमबर सवाल जद्धान के विशह में कौन साकतन सत्य है नहीं है यह लगा और ष़ञे नहीं किया तो विसली इस ने जब इस दंग से पूर्णी और पाप के अधार पर मनसुषी का जर्म उच्छी अन्यम्न कोल में माना है तो इब्राम्मान धर्म से अलग नहीं किया तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ खा आपका राइट आप्शन बनता है खा जैन धर्म के साब से सत्य नहीं है 76 नमबर सवाद लेगिए जैन तिर्फंकर पाशार रुनाद द्वारा प्रतिपादी चार महावरतों में महावीर स्वामी ने पांच यह वरत के रूप में क्या जोड़ा पुरा सवाल नहीं आया भी स्कीन पर दिखा जाती है अगला देखे 77 नमबर सवाल बुद्ध को किस नदी के तट पर ग्यान प्राप्त हुआ चार आपके सामने है बड़ा अच्छा सवाल है सिविल के मतलब का इसका अंसर होगा का निरंजिना नदी के किनारे बुद्ध को ग्यान प्राप्त हुआ था अगला देखे 78 नमबर यह कहता पौर्ण इवा की रात के बारे निरंजिना में से कौन सा कथन महात्मा बुद्ध के लिए महत्पौर्ण है चोड़ा आपके सामने है उसका राइट आंसर है पौर्ण इवा को बुद्ध ने ग्यान प्राप्त किया खा 79 नमबर देखे बौद गया में इस्तित वैबोद इवराक्स जिसके नीचे बुद्ध को ग्यान प्राप्त हुआ था कि शासक द्वारा कटवाया गया 79 नमबर तो इसका राइट आंसर है गा और के राजा शाशांक 80 नमबर सवाल देखे भारत में पूजित पहली मानव प्रतिमा कौन सी थी भारत में पूजित मानव प्रतिमा पहली कौन सी थी ओप्शन चारों आपके सामने है तो पहली पूजित मानव प्रतिमा भारत में थी मात्मा बुद्ध की तो यह हो जाएगा आपका option का 81 देखिए ग्रहतियाग महा भिष्ट निक्रमान के बाद बुद्ध ने सरप्रतम किसे उपदेश किसे उपदेश प्राप्त किया 81 किसे उपदेश प्राप्त किया तो यह थे अलार और उद्रक option का is right 82 इस बहुत संगती में बहुत धर्म बहुत धर्म ग्रंतों में संस्कत का प्रायोग प्राराम हुआ तो यह थी चतुर्त बहुत संगती तो इसका आंसर हो जाएगा ग्हा 83 देखिए मातमा भुद्ध द्वारा देगे प्रतम उपदेश को क्या कहा यह तो बहुत ही इंपाउडन सवाल है और इसका राइट आंसर है खा धर्म चक्रपडवरतन 84 देखिए मातमा भुद्ध की मरत्व के बाद उनके शरीक क्या उसे सुपर कितने इस्टूपों का निर्मान किया गया तो इसका राइट डांसर होगा आठ ऑप्सन इस गा 85 देखिए बहुत धर्म के तिरी रत्म के बारे में क्या असत्य है तिरी रत्म के बारे में क्या असत्य है तो इस्टूप इसके बारे में असत्य है 86 इस्टूप किस के प्रतीक माने जाते है चार ऑप्सन आपके सामने फिर से आगे है तो इसका अंसर होगा गा, महापरी निर्मान के बारे में कि प्रतिक माने जाते हैं सरी बहुत इंपर्टन सवाल 87 नमबर बुद्ध धर्मकी की साखा में मंत्र हटियोग एमतांत्रिक आचारों को प्रधानताद दी जाती है तो ये है वजरियान तॉप्सन होगा यहां पे गा 88 नमर देखे बुद्ध के वर्षाकाली निवास के लिए वेलुवन और जेतवन का निर्मान करम से किन लोगों ने करवाया था इसका अंसर भी होगा गा बिम्विसार एवं जैत राजकुमार ने बहुत धर्म के पांच महावरतों का उलेक सरप्रतम कहां पे मिलता है इडिनाइन नमर सवाल तो ये है चंदोप चंदोप ग्योप निश्रद तो राइट अंसर इस खा 90 नमर सवाल फिर से बहुत इंपार्टन सवाल है सुची वन और सुची टू तो नों को आपसमें मिलाना है पहले बहुत संगती कहां हुई थी राजा कौन था और उसमें स्वारी प्लेस का नाम दिया हुए और स्टेट का नाम दिया हुए दो चीज़े दी हुई है तो इनको मैच करना है देखे प्रतम बहुत संगती हुई थी सब्त परनी गुफा राजग्रह में तो पहले का हो जाएगा तीन आका तीन तो आका तीन यहापे दो जिगह हो रहा बाकी सब कैंसिल यानि कि ये और ये कैंसिल हो गए बाका देखे दूतिये बहुत संगती कहां हुई थी तो ये हुई थी वैसाली में तो बाका हो गए चार आका तीन बाका चार होते ही आपको अंसर आजाएगा चाओ तो अगला भी मैच कर लो चतूर बहुत संगती जो हुई थी वो कंडूल कश्मीर में हुई थी तो ये भी बहुत इंपर्टनेंट है ये चार सवाल आपके यहां से तैयार हो ही रहें जैसे हमने पहले बताया कि इस तेनके सवालों में बहुत अच्छी तैयारी हो जाती है तिरती है बहुत संगती आपकी कहा पो हुई थी पार्टली पुत्र में ठीक है तो साका हो जाएगा दो तो राइट आप्शन इस आप अगला सवाल नाइट वन नमर बुद्ध के प्रागरम भी करना रहा है यहां में सरवादिक संक्या किसकी थी चार आप्शन आपके सामने है तो यह था आप्शन यह है आप्शन खा बराहम मलों की सबसे ज़्यादा संक्या थी तो राइट आंसर इस खा नेक्सवाने सुची वन और सुची टू फिर से तो यहां पर फिर से बहुत अच्छी तैयारी आपके यह कराएगा पांचे सवाल आपके तैयार करा देगा बासाद आगा पांच सवाल यहां सबके तैयार हो जाएंगे कि सी भी बी सी और डी ग्रूप एक्जाम्स के लिए मातमा बुद्ध से सम्मंदित सब ये इस्थल हैं और उनके जिए उनके बारे में गटित कुछ गटनाई दी हुई है तो जन्म इनका कहां पर हुआ था लूंबनी में हुआ था तो आका हो जाएगा पांच तो आका 5 होते ही पहला गैसल और लास्ट गैसल अब बज़ते हैं 2 अब जिरके आक पांच होते ही आप जिरके महाँ भी निष्क कुरमन कहां पर हुआ था तो ये हुआ था कुछी नगर में स्वारी कप्ल वस्टू में कैभर वस्टो की साब की यह जाएगा 2 बाका हो जाएगा 2 आका 5 बाका 2 तो राइट आंसर प्लीं अज रजवा हो जयेगा इसका राइट ँवाज़ावों अगले सवाल नेक्स्स वन, 94 नमबर सवाल देखे, बुद्ध के आस्तांगिक मार्क के बारे में पर्थम जानकारी कहां से मिलती है, आस्तांगिक मार्क के बारे में पर्थम जानकारी, तो ये मिलती है, चांदोग ये उपनिशद का, इस राइट आंसर, 95 देखे, महातों, बुद्ध के वि सास नहीं करते थे यह तो करते थे तो यहां पर गाह इस नौट करेक्ट मतलब हमारा आंसर गाही बनेगा नेक्स वान इस 96 नमबर सवाल देए किस बहुत गरंद में सरफ़त हम संस्क्रत का प्रयोग हुआ है संस्क्रत का प्रयोग सबसे हुआ है अभी धम पिटक में तो राइट ऑप्षन इस गा नाइटी सेवन नमबर देखिए कि सवाल नमबर अब बहुत धर्म 500 वर्सों से अधिक नहीं पनव सकेगा यह किसका है दो अप्षन आपके सामने है और दो और आपको दिखा देते हैं दो अप्षन यह हैं तो गाह इस राइट आंसर यहां पर मातों बुद्ध गाही यह किसका है 98 नमबर देखिए बुद्ध ने सरवाधिक उब्देश कहां पर दिया सबस्यादा टाइम उब्देश कहां पर दिया मातों बुद्ध ने तो इसका राइट अंसर है खा सरावस्ति बहुत ही इंपॉर्टन सवाल चलना है यह मातों बुद्ध और एंसे एन हिस्ट्री के तो आपको एक भी मिस्स नहीं करना चाहिए 99 नमबर सवाल देखिए भावुद्ध की किस रूप में जम लेनी की कलपणा की गई है चार उप्सें आपके सामने है और इसका राइट आंसर है का मैत्रे के रूप में जम लेनी की कलपणा की गई है 100 नमब्र सवाल देंगे सुची 1 और सुची 2 है तो डेटेल्स में इसको देख लेते हैं यह की पूरी डिटेल है इसके इन पेस समय सुची 1 दी हो यह सुची 2 दोनों को मैच करना है बहुत महत्पॉन सवाल इया बहुत जाद महत्पॉन देखिए मादबां बुद्ध से समबं क्या बनेगा हाथी किसको रिपर्जेंट करता है बौद के गर्म में आने का प्रतीक गोड़ा किसको रिपर्जेंट करता है ग्रहते आग का प्रतीक है गोड़ा तो आगा तीन बाका चार हो गया हमारा आगा तीन बाका चार होते ही हमारा यह और यह दो आप्शन हो सकते हैं ल और दा बचता है तो दा का हो जाएगा दो समरद्दी का प्रतीक है शेर तो कितना important सवाल था यह आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं हर एक competition वाने वाला सवाल है यह कहीं पर भी टपक सकता है तो चलिए यह था हमारा वीडियो नमबर टू जल्दी हम वीडियो नमबर तीन के साथ उफस्त होंगे आशा है आपको यह help परेगा आपके dream achieve करने में thank you for watching thanks a lot